निंजा H2R vs KTM Super Duke हाँ तो निंजा के फैंस लाइक करो और KTM के फैंस सब्सक्राइब करो वेल निंजा आएगी 35-80 लाग में वहीं Super Duke का आएगी 15 लाग में KTM की टोप स्पीड 210 किलोमेटर पर आवर वहीं निंजा की टोप स्पीड है 400 किलोमेटर पर आवर इसकोर बराबर लेकिन निंजा H2R है रोड इलिगल बाइक यानि इतना पेशा खर्च करने के बाद भी इसे हम सिर्फ ट्रेक पर ही चला सकते हैं वहीं Super Duke को हम कहीं भी चला सकते हैं इसलिए the winner is Super Duke